नमस्कार प्यारे बच्चों, आइए देखते हैं कक्षा नौवीं इतिहास विषय का पाठ नंबर नौ, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में हरियाणा की भूमिका। सबसे पहले है रिक्त स्थान भरे, सुरजी अर्जुन गाँव की संधि डैश में हुई। इसका आंसर है 1803। दुजाना में क्रांति का नेतृत्व डैश ने किया, हसन अली। रोहतक में क्रांति का बिगुल विरासत खां के नेतृत्व में बजा और राव तुलाराम का देहांत कहाँ हुआ? काबुल में। उसके बाद है उचित मिलान करें, झज्जर का नवाब अब्दुल रहमान खां, झाड़सा परगना के शासक चौधरी बख्तियार सिंह, रानिया के नवाब नूर समद खां, हांसी लाला हुकमचंद जैन, बल्लभगढ़ राजा नाहर सिंह। उसके बाद प्रश्न उत्तर हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में हरियाणा के विभिन्न जिलों का अपना जो योगदान रहा है उसका वर्णन करें। सबसे पहले बात करेंगे अंबाला की। क्रांति की शुरुआत मेरठ की क्रांति से भी नौ घंटे पहले हुई। पांचवीं और साठवीं सेना की बटालियन ने विद्रोह किया तो उसे दबा दिया गया, क्योंकि श्याम सिंह नाम के एक सैनिक ने इस योजना की जानकारी पहले ही अंग्रेजों को दे दी थी। रोहतक में गतिविधियां बहुत तेज थी। पहले विरासत खान ने, उसके बाद बख्तावर और बाबर खान ने इसका नेतृत्व किया। रेवाड़ी में विद्रोह का नेतृत्व राव तुलाराम ने किया, जिसकी तैयारियों को देखकर कप्तान हडसन बहुत आश्चर्यचकित हुआ। और राव तुलाराम पहले ऐसे क्रांतिकारी थे जिन्होंने सहायता प्राप्त करने के लिए विदेश जाने का भी प्रयास किया। हांसी के रांगड़ नौजवान सैनिकों में मंगल खां और कैदे खां ने विद्रोह का बिगुल बजाया। सूबेदार गुरबख्श सिंह, लाला हुकमचंद जैन ने सक्रिय भूमिका निभाते हुए अंग्रेजों के दफ्तर, आवास आदि जला दिए, परंतु बीकानेर के राजा की तरफ से सहायता मिलने के कारण अंग्रेजों की स्थिति मजबूत हो गई। उन्होंने लाला हुकमचंद जैन को उनके घर के सामने फांसी लटका दिया और बाकी क्रांतिकारियों को बाजार के पत्थर की गिरड़ी के नीचे कुचलवा दिया। उसके बाद पॉइंट नंबर पाँच, रोहनात में अंग्रेजी हमले का गाँव वालों ने जेली, बल्लम, लाठी और गंडासों से जवाब दिया। छठा है, झज्जर के नवाब अब्दुल रहमान खान ने विद्रोह का नेतृत्व किया, परंतु उसे छूचकवास में गिरफ्तार करके दिल्ली में फांसी दे दी गई। क्वेश्चन नंबर टू है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राव तुलाराम की भूमिका। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राव तुलाराम ने रेवाड़ी में विद्रोह का नेतृत्व किया। उन्होंने रामपुरा नामक गांव में एक कच्चे किले का निर्माण करवाया और युद्ध सामग्री रखी। अच्छे से जानते थे कि सावर्स की सेना यहाँ जरूर पहुँच सकती है, इसीलिए उन्होंने सावर्स के पहुँचने से पहले ही किला खाली करवा दिया।
अंग्रेज़ कप्तान भी उनकी तैयारियों को देखकर बहुत चकित हुए और सावर्स ने संदेश पहुँचाया कि राव तुलाराम युद्ध सामग्री सहित समर्पण करते। परंतु राव तुलाराम ने सावर्स का प्रस्ताव ठुकरा दिया और सावर्स के लौटते ही फिर उन्होंने किले पर अधिकार कर लिया। राव तुलाराम ने सहायता प्राप्त करने के लिए विदेश जाने का प्रयास किया, परंतु वे अफ़गानिस्तान तक ही पहुँच पाए और तेईस सितंबर अठारह को काबुल में उनका देहांत हो गया। उनके बलिदान के कारण ही आज भी रेवाड़ी को वीरभूमि कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर तीन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में रोहनात गाँव की भूमिका। गाँव रोहनात हांसी से आठ मील की ओर आबाद है। अंग्रेज़ सैनिकों ने 800 घुड़सवार, चार तोपें लेकर तो शाम फिर रोहनात गाँव पर हमला कर दिया, जिसका गाँव के देशभक्त क्रांतिकारियों ने जेली, बल्लम, गंडासा आदि हथियारों से अंग्रेज़ों का डटकर मुकाबला किया। इसमें क्रांतिकारियों की जीत हुई। सितंबर के आखिरी दिनों में अंग्रेज़ों की पकड़ मज़बूत होने लगी। अंग्रेज़ों ने तोपों के साथ गाँव रोहनात पर हमला कर दिया और बहुत से हिस्सों को जला दिया, जिसमें अनेक क्रांतिकारी शहीद हुए। मंगल खां और बिरड़दास बैरागी को तोप से उड़ा दिया गया और रूपा खाती को मरवा दिया गया। अन्य साथियों को भी पत्थर की गिरड़ी के नीचे कुचलवा कर मार डाला गया। चौथा क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन में हरियाणा के योगदान पर चर्चा करें। 1920 में कलकत्ता में कांग्रेस का विशेष अधिवेशन लाला लाजपत राय की अध्यक्षता में हुआ। इसी अधिवेशन में गांधी जी ने असहयोग आंदोलन चलाने का निर्णय लिया। हरियाणा में लाला लाजपत राय, लाला दुनीचंद, लाला मुरलीधर, गणपत राय आदि महान राष्ट्रवादी नेताओं ने विभिन्न शहरों में जनसभाएँ की और असहयोग आंदोलन के अंतर्गत किसी भी प्रकार का सहयोग अंग्रेज़ों को ना देने का फैसला लिया। वकीलों ने वकालत छोड़ दी, किसानों ने कर देना बंद कर दिया, विदेशी कपड़ों की होली जलाई गई और खादी पहनने का और प्रचार करने का शपथ ली गई। हरियाणा में असहयोग आंदोलन गांव-गांव और शहर-शहर बड़ी सफलता से चल रहा था। सरकार भी घबरा गई थी। हजारों की संख्या में आंदोलनकारियों को गिरफ्तार कर लिया गया। झज्जर के पंडित श्री राम शर्मा ने भी असहयोग आंदोलन में बढ़ चढ़कर भाग लिया और इसकी गतिविधियों को तीव्रता प्रदान की। 1922 में चौरी चौरा नामक स्थान पर हुई हिंसक घटनाओं के कारण गांधी जी ने इसे वापस ले लिया, परंतु जो हरियाणा का योगदान है इस आंदोलन में वो हमेशा याद रहेगा। पांचवा क्वेश्चन है, आप कैसे कह सकते हैं कि आज़ाद हिंद फौज में हरियाणा की भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण थी। हरियाणा अपनी वीरता और साहस के लिए सदैव तत्पर रहा है। उन्नीस सौ अड़तीस में कांग्रेस के अध्यक्ष रहते हुए नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने हरियाणा का दौरा किया और देशवासियों से अकाल पीड़ित लोगों की मदद के लिए सहायता की अपील भी की। 1943 में जब आज़ाद हिंद फौज का पुनर्गठन हुआ तो उसमें हरियाणा से तीन सौ अठानवे अधिकारी और तेईस सौ सत्रह सैनिक शामिल हुए।
इन सैनिकों ने उत्तर पूर्वी जंगलों और बर्मा में असहनीय कष्टों का सामना करते हुए अंग्रेजों के विरुद्ध कड़ा संघर्ष किया। उन्होंने नागालैंड और अंडमान निकोबार द्वीप समूह से स्वदेशी झंडा फहराया और भारत की स्वतंत्रता के लिए निरंतर संघर्षरत रहे और शहादत प्राप्त की। नेक्स्ट है, हरियाणा कब और किस प्रकार हरियाणा कब और किस प्रकार एक महत्वपूर्ण राज्य के रूप में विकसित हुआ, स्पष्ट करें। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय हरियाणा पंजाब राज्य के साथ जुड़ा हुआ था। इसके आर्थिक और सामाजिक हितों की लगातार उपेक्षा हो रही थी। 9 दिसंबर 1932 को दीन बंधु गुप्त ने हरियाणा को पंजाब से अलग रखने की मांग भी की। उन्नीस सौ उनचास में सच्चर कमेटी, उन्नीस सौ तिरपन में राज्य पुनर्गठन आयोग ने भी इस क्षेत्र के हितों की उपेक्षा की, जिसके कारण यहाँ विरोध प्रदर्शन होने लगे। धीरे धीरे अलग अलग संगठन हरियाणा विकास कमेटी ने हरियाणा की अलग प्रांत की मांग को पुरजोर तरीके से रखा। पंजाब सरकार ने बढ़ते विरोध के चलते एक अलग प्रांत की मांग को स्वीकार कर लिया और एक विधेयक के अनुसार एक नवंबर 1966 को हरियाणा का एक पूर्ण राज्य के रूप में उदय हुआ, जिसमें हिसार, रोहतक, गुड़गांवा, करनाल, अंबाला, जींद, महेंद्रगढ़ के क्षेत्रों को शामिल किया गया। जिस समय हरियाणा बना था तो उस समय छः जिले थे और जींद को तुरंत सातवां जिला घोषित किया गया था। तो प्यारे बच्चों, हमें उम्मीद है कि इसके साथ ही आपके लिए ये लेसन काफ़ी इम्पोर्टेंट रहेगा। और अगर हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो हमारे लेसन यहाँ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ, अगर हमारी ये वाली वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने साथियों के साथ शेयर कीजिए। कोई भी क्वारी हो, कुछ भी पूछना चाहते हैं, बेझिझक लिख डालिए। Thank you, have a nice day. जय हिंद, जय भारत।